दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप बैंक ऑफ बड़ौदा का इंटरनेट बैंकिंग चालू कैसे कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी bank of Baroda internet banking को चालू करना चाहते हो तो आज की इस वीडियो का पूरा देखना। आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको करना कि अपने मोबाइल में गूगल क्रोम या फिर कोई भी ब्राउज़र आप ओपन कर सकते हो, जो भी आप अपने मोबाइल में यूज़ करते हो। फिलहाल मैं गूगल क्रोम को यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आपको सर्च बार पर सिंपली क्लिक करना और यहाँ पर आपको B O B internet banking यहाँ पर आपको टाइप करना है। जैसे आप B O B internet banking type करोगे, इसके बाद यहाँ पर बैंक ऑफ बड़ौदा की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगी। सिंपली आपको इस फर्स्ट वाली वेबसाइट पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको लॉगिन वाला ऑप्शन मिल जाएगा। सिंपली हम लॉगिन ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और अब दोस्तों यहाँ पर आपको बी ओ बी वर्ल्ड इंटरनेट यहाँ पर नेट बैंकिंग इंडिया करके फर्स्ट वाली लाइन जो शो कर रही है, सिंपली इस फर्स्ट लाइन पर क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पर आपको जो अपना यूज़र आईडी और लैंग्वेज यहाँ पर शो करा है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर हमें जो है यूज़र आईडी पता नहीं है तो हम जो है यूज़र आईडी को फॉरगेट करेंगे। तो इसके लिए यहाँ पर आपको जो है फॉरगेट यूज़र आईडी वाला ऑप्शन दिख रहा है, सिंपली इस ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना अकाउंट नंबर डालने के बाद आपका जो है मोबाइल नंबर को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर टाइप करना है, जो भी नंबर आपके बैंक अकाउंट में लिंक है। तो नंबर को डालने से पहले यहाँ पर आपको नाइन वन यहाँ पर इंडिया का कंट्री कोड आपको डालना होगा नाइन वन। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालने के बाद सिंपली कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो इस तरीके से गाइज आपको अपना अकाउंट नंबर और यहाँ पर मोबाइल नंबर डालने के बाद सिंपली हम कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। और इसके बाद दोस्तों आपके नंबर पर ओटीपी आएगा और यहाँ पर आपको ओटीपी फिल करने के बाद सिंपली फिर से हम कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर आपके नंबर पर आपका जो है यूज़र आईडी आपको जो है रिसीव हो जाएगा। सिंपली हम बैक टू लॉगिन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमें जो है मैसेज रिसीव हो चुका है, हमारा जो है यूज़ यूज़र आईडी हमारे नंबर पर यहाँ पर आ चुका है। अब दोस्तों यहाँ पर हमारा यूज़र आईडी आ चुका है। अब यहाँ पर आपको करना क्या होगा, सिंपली यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड भी पता नहीं है तो अपने पासवर्ड को भी यहाँ पर आपको फॉरगेट करना होगा। तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको जो है फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन दिख रहा है, सिंपली फॉरगेट पासवर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर गाइज आपको जो अपना यूज़र आईडी टाइप करना होगा। तो यहाँ पर आपको जो भी मैसेज में आपको यूज़र आईडी रिसीव हुआ है, सिंपली उस यूज़र आईडी को डालने के बाद आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देखते हो जो भी यूज़र आईडी आपके नंबर पर आया होगा वो कुछ इस तरीके से यहाँ पर आपको यूज़र आईडी यहाँ पर आपको शो करेगा। तो उस यूज़र आईडी को आपको वहाँ पर टाइप करना है। यूज़र आईडी फिलअप करने के बाद सिंपली हम लॉगिन ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर हमें पासवर्ड को जो है फॉरगेट करना है, तो यहाँ पर इस ऑप्शन को टिक करेंगे, जिससे कि दोस्तों आपका ट्रांजैक्शन और लॉगिन पासवर्ड दोनों यहाँ पर आपका रिसेट होगा। इसके बाद सिंपली हम कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अपना यूज़र आईडी शो करेगा। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर फिल करना है। मोबाइल नंबर आपको जो है कंट्री कोड यानी नाइन वन आगे आपको टाइप करना है। इसके बाद अपना मोबाइल नंबर डालने के बाद सिंपली यहाँ पर कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करेंगे।
अब दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या है, सिंपली आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी यहाँ पर आपको फिल करना है। इसके बाद आपकी ईमेल आईडी पर भी ओटीपी आएगा, वो ओटीपी भी यहाँ पर आपको फिल करना है। इसके बाद कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आपने जो भी ईमेल आपके जो है बैंक अकाउंट में डाला होगा, जब भी आपने अकाउंट ओपन करवाया होगा उस वक्त आपका जो भी ईमेल आईडी आपने फिल करा होगा वो यहाँ पर उस पर ओटीपी रिसीव हुआ होगा। तो मोबाइल का और ईमेल का दोनों ओटीपी डालने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। और गाइज यहाँ पर आपके मोबाइल पर जो भी ओटीपी आएगा वो सिंपली यहाँ पर मोबाइल ओटीपी में आपको ओटीपी फिल करेंगे। इसके बाद आपकी ईमेल आईडी पर ओटीपी आएगा, वो ईमेल ओटीपी में आपको फिल करना है। इसके बाद सिंपली कंटिन्यू ऑप्शन पर हम जो है क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अपना नया पासवर्ड बनाने का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। एंटर न्यू पासवर्ड यहाँ पर शो करा, जहाँ पर गाइस आपको जो भी पासवर्ड याद रहे वो सिंपली यहाँ पर उस पासवर्ड को टाइप करना है। इसके बाद retype new sign on password पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोबारा आपको जो है फिर से उस नए पासवर्ड को यहाँ पर आपको टाइप करना है। इसके बाद सिंपली सबमिट ऑप्शन पर क्लिक करना है। इससे पहले दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ सिक्योरिटी क्वेश्चंस भी यहाँ पर आपको जो है पूछे जाएंगे, उनका आपको जो आंसर टाइप करना होगा। तो यहाँ पर आपको पांच सिक्योरिटी क्वेश्चंस आपको जो है सेलेक्ट करना और उनमें से जो भी वो जो क्वेश्चन जो भी उनसे पूछे जा रहे हैं उनका आंसर आपको टाइप करना और पांच सिक्योरिटी क्वेश्चंस आपको सेलेक्ट करके उसका आंसर टाइप करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से अपना पासवर्ड सेट करने का ऑप्शन मिलेगा, जहाँ पर आपको अपना साइन इन पासवर्ड सेट करना होगा। यहाँ पर आपको फर्स्ट टाइम यहाँ पर अपना साइन इन पासवर्ड डालेंगे, जो भी आपको नया पासवर्ड बनाना है। इसके बाद दोबारा आपको वही पासवर्ड को रीटाइप करेंगे। इसके बाद सबमिट ऑप्शन पर सिंपली हमें जो है क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा पासवर्ड जो है सक्सेसफुल यहाँ पर जो है चेंज हो चुका है। मैंने ऑलरेडी एक बार पासवर्ड बना करके रखा था, इसलिए यहाँ पर ये जो पासवर्ड हमारा चेंज शो करा है। जब भी आप अपना पासवर्ड सेट करोगे तो यहाँ पर सक्सेसफुली पासवर्ड सेट यहाँ पर शो करेगा। यानी गाइस आपको यहाँ पर जो अपना ट्रांजैक्शन पासवर्ड भी यहाँ पर आपको शो हो सकता है, क्योंकि अगर आपने ट्रांजैक्शन पासवर्ड भी अगर आप नई पहली बार अपना जो है चालू कर रहे हो इंटरनेट बैंकिंग, तो आपको जो है अपना साइन इन पासवर्ड और ट्रांजैक्शन पासवर्ड दोनों ऐड करने का ऑप्शन यहाँ पर आपको शो करेगा। तो आपको जो अपना साइन इन पासवर्ड टाइप करना है, उसके बाद अगर आपको जो है ट्रांजैक्शन पासवर्ड का भी ऑप्शन आ रहा है तो दूसरा कोई और आपको जो है ट्रांजैक्शन पासवर्ड भी आपको सेट करना है। इसके बाद यहाँ पर कुछ इस तरीके से सक्सेसफुली चेंज यहाँ पर शो करेगा। अब यहाँ पर गाइस आप इसे जो है लॉगिन कर सकते हो। सबसे पहले थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद हम इसे डेस्कटॉप मोड में करेंगे और इसके बाद यहाँ पर आपको जो है यूज़र आईडी यहाँ पर आपको टाइप करनी है। इसके बाद सिंपली आपको लॉगिन ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर फिल करना है। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालने के बाद सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। मोबाइल नंबर आपको वही सेम कंट्री कोड के साथ डालना है। पहले आपको नाइन वन डालना है, इसके बाद अपना मोबाइल नंबर फिल करने के बाद सिंपली हम कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। तो गाइस यहाँ पर आपके नंबर पर ओटीपी आएगा और वो ओटीपी फिल करने के बाद सिंपली हम जो है दोबारा कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर गाइस आपका जो है सबसे ऊपर यूज़र आईडी शो करेगा। इसके बाद आपका साइन ऑन पासवर्ड यानी आपने जो भी पासवर्ड सेट करा था वो पासवर्ड आपको साइन इन पासवर्ड डालना है। जो कैप्चा कोड शो करा वो नीचे यहाँ पर कैप्चा कोड फिल करना है। इसके बाद सिंपली लॉगिन ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। और अब गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर जो है बैंक ऑफ बड़ौदा का जो है ऑनलाइन इंटरनेट बैंकिंग यहाँ पर चालू हो चुका है। तो गाइस कुछ इस तरीके से आप जो है बैंक ऑफ बड़ौदा का जो है इंटरनेट बैंकिंग आप जो है चालू कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा।